हेलो फ्रेंड्स स्वाक्त है आपका आपके अपने यूटीव चैनल ग्यानवीर 71 में आज हम डिसकस करेंगे भारत के 48 मुख्य नैदिश जी के बारे में और स्रवोच नियाले से रेलेटिड कुछ कोश्चिन के बारे में हमारा पहला कॉश्चिन है भारत के 48 में मुख्य नैदिश कौन होंगे तो इसका अंसर हैगा एनवी रमना जी एनवी रमना जी 24 अप्रेंग 2021 को नैदिश के रूप में सफ्त लेंगे और एनवी रमना जी का पूरा नाम है नतुला पती विकेंट रमना कॉश्चिन नमबर टू भारत के 47 में मुख्य नैदिश कौन है तो इसका अंसर हैगा शरत अर्विन बोब्डे जी इनकी रिटायरमेंट जो है वो 23 अप्रेंव 2021 को होगी कॉश्चिन नमबर टू शर्वोच नैले के प्रथम मुख्य नैदिश कौन है इसका अंसर हैगा एट जे कनिया जी यह कॉश्चिन मैक्समुम टाइम हर एक कॉश्चिन हर एक पेपर में पूछा जाता है तो गवाईच यह बहुत ही इंपोर्टन कॉश्चिन है सर्वोच नैले की प्रथम महिला नैदिश कौन थी तो इसका अंसर हैगा फातिमा बीबी कॉश्चिन नमबर फाइब भारत में सर्वोच नैले की स्थापना कब की गई थी सन 1950 में कॉश्चिन नमबर सिक्स वर्तमान में सर्वोच नैले में नैदिशों की कुल संख्या मुख्य नैदिश सही कित्ती है तो इसका अंसर हैगा 34 एक मुख्य नैदिश और एवं 33 अन्या नैदिश Q7. सरवोच नयल्य के मुख्या नयदीश को सफ़ कौन दिलाता है? तो इनको सफ़ दिलाते हैं राष्टरपती जी Q8. मुख्या नयदीश अपना त्याग पत्तर किसे सौंपते है? अंसर राष्टरपती जी को Next question और एवे इस वीडियो का last question है सरवोच नयल्य का नयदीश कितने वर्ष की आयू तक अपने पद पर बना रहता है? इसका राइट अंसर है 65 इयर की एस तक So friends इस प्रकार हमारी ये वीडियो खतम हो गई हमारे चैनल को जादा से जादा शेयर करें, सब्सक्राइब करें और लाइक करें धन्यवाद